नमः शिवाय। दो बैलों की कथा इस पाठ के कुछ अंशों को इसके पहले हम पढ़ चुके हैं, आज आगे के अंशों को पढ़ेंगे। इसके पहले हमने पढ़ा था कि झूरी का साला जिसका नाम गया था, वह झूरी के दोनों बैलों हीरा और मोती को लेकर अपने घर जाता है और झूरी जब बैलों को गया के हवाले कर देता है तो बैल ये सोचते हैं कि शायद झूरी ने उनको इसके हाथों भेज दिया है, जिसकी वजह से वो बहुत उदास थे। वहाँ पहुंचकर भी उन्हें सब कुछ वहाँ नया नया लग रहा था, क्योंकि वहाँ के लोग, वहाँ का घर, वहाँ के गांव सब कुछ नया था उनके लिए। वहाँ पहुंचकर दोनों ने मूक भाषा में आपस में सलाह की, आपस में मशवरा किया एक दूसरे से और एक दूसरे को कनखियों से देखा और लेट गए। जब सारा गांव सो गया तो दोनों ने जोर लगा करके जो पगहे थे, यानी जो रस्सियों में, जिन रस्सियों में वो बांधे गए थे, उन रस्सियों को उन्होंने तोड़ डाला और घर की तरफ निकल पड़े। रस्सियां हालांकि बहुत मजबूत थीं और उनको देखकर ऐसा अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता था कि कोई बैल उन्हें तोड़ सकेगा, पर हीरा और मोती में तो इस समय दुगनी शक्ति आ गई थी और उन्हें चूँकि झूरी के पास पहुंचना था, इसलिए उन्होंने एक ही झटके में उन रस्सियों को तोड़ डाला और वहां से भाग निकले। इधर झूरी जब सुबह सोकर उठता है तो देखता है कि उसके दोनों बैल चरनी पर खड़े हैं। चरनी यानी वो स्थान जहाँ पर बैल बांधे जाते हैं, और दोनों की गर्दनों में आधा आधा गराम लटक रहा है। गराम यानी बैलों के गलों गले में बांधे जाने वाली जो रस्सियाँ होती हैं उनको गराम कहते हैं। और झूरी देखता है कि दोनों की गर्दनों में आधी आधी गराम लटक रही है और बैलों के जो पाँव हैं वो घुटनों तक कीचड़ से भरे हुए हैं, कीचड़ से सने हुए हैं और दोनों की आंखों में विद्रोहमय स्नेह झलक रहा है। यहाँ पर विद्रोहमय स्नेह कहा गया है क्योंकि बैलों को गया के साथ रहना पसंद नहीं था, इसलिए वो वहाँ से भाग चले और झूरी से उनका बहुत स्नेह था, इसलिए उनकी आंखों से विद्रोहमय स्नेह झलक रहा था। झूरी बैलों को देखकर प्रेम से गदगद हो गया और दौड़कर उन्हें गले से लगा लेता है और बैलों को गले से लगा करके उन्हें चूमने लगता है और यह जो दृश्य हो बहुत ही सुंदर लग रहा था देखने में। और घर और गांव के लड़के जमा हो गए और जब बैल वापस घर की तरफ भाग कर आए तो जो गांव और घर के लोग थे वो सारे वहां पर इकट्ठे हो गए और तालियां बजा बजा कर उन बैलों का स्वागत करने लगे। गांव के इतिहास में यह घटना बहुत अभूतपूर्व नहीं थी, पर फिर भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण घटना थी और बालकों की जो टोली थी उन्होंने निश्चय किया कि इन पशु वीरों का सम्मान करना चाहिए उन्हें, और उनके सम्मान में कोई अपने घर से रोटियां लेकर आया, कोई गुड़ लेकर आया, कोई चोकर और भूसी लेकर आया।
और वे सारे बालक आपस में वहाँ पर खड़े होकर बैलों के बारे में ही बात कर रहे थे। उसी में से एक बालक कहता है कि ऐसे बैल किसी के पास नहीं होंगे। दूसरा बालक भी उसकी बात का समर्थन करते हुए कहता है कि इतनी दूर से दोनों अकेले चले आए। और वहीं पर जो तीसरा बालक था वो कहता है कि ये बैल नहीं है, उस जन्म के आदमी हैं। और यही कारण है कि इतनी दूर जाने के बाद भी उन्हें सब कुछ याद था, इसलिए वो वहाँ से वापस चले आए। और तीसरे लड़के की इस बात का विरोध करने का किसी को भी साहस नहीं हुआ, सब उसकी बात से सहमत थे। झूरी की स्त्री ने बैलों को द्वार पर देखा तो जल उठी और जैसे ही झूरी की पत्नी ने बैलों को दरवाजे पर देखा, वो गुस्से में आ गई, क्रोध से जल उठी और बोली कि ये बैल बहुत नमक हराम है, एक दिन भी वहाँ जाकर के काम नहीं किया और भाग खड़े हुए। परंतु झूरी अपने बैलों पर यह आरोप सुन नहीं सका और अपनी पत्नी से कहने लगा कि बैल नमक हराम क्यों है? तुम्हारे भाई ने ही दाना चारा नहीं दिया होगा तो क्या करते बेचारे? स्त्री ने रोब के साथ कहा, बस तुम ही तो बैलों को खिलाना जानते हो और तो सब पानी पिला पिला कर रखते हैं। झूरी की पत्नी बहुत गुस्से में थी और वो कहती है कि हाँ एक बस तुम ही हो जिसको बैलों को खिलाना पिलाना आता है, बाकी सब तो लगता है कि बैलों को पानी पिला के रखते हैं। झूरी फिर अपनी पत्नी को चिढ़ाता है और कहता है कि अगर उस बैलों को वहाँ पर चारा पानी मिलता तो वहाँ से भागते ही क्यों? झूरी की इस बात पर उसकी पत्नी और चिढ़ जाती है और कहती है कि बैल इसलिए वहाँ से भाग गए क्योंकि उसके जो मायके वाले हैं, उसका जो भाई है, वो तुम्हारी तरह वो बुद्धू नहीं है, बेवकूफ़ नहीं है, वो बैलों से काम लेना जानता है। अगर उसे अच्छी तरह खिलाता पिलाता है तो उसे रगड़ कर जोतना भी जानता है। तुम्हारी तरह नहीं है कि दिन भर बैलों को प्यार से सहलाता रहता है। और ये दोनों बैल तो कामचोर हैं ही, वहाँ से भाग निकले। और फिर वो अब धमकी देती है और कहती है कि अब मैं देखती हूँ कि कहाँ से इनको खली और चोकर खाने के लिए मिलता है। सूखे भूसे के सिवा इनको कुछ भी नहीं दूँगी, चाहे खाएँ चाहे मर जाएँ। और फिर वही होता है, उसने मजदूर को चेतावनी दे दी, उसे ताकीद कर दी कि बैलों को खाली सूखा भूसा भूसा दिया जाए और इसके अलावा उन्हें खली और चोकर खाने के लिए न दिया जाए। और जब बैलों ने नांद में मुँह डाला तो सब कुछ उन्हें फीका फीका लग रहा था, क्योंकि वहाँ पर सिर्फ सूखा भूसा था, खली और चोकर उसने मना कर दिया था, इसलिए नौकर ने उसको खली और चोकर नहीं दिया था। ना कोई चिकनाहट थी, ना कोई रस था, क्या खाएँ? आशा भरी आँखों से दरवाजे की तरफ देखने लगते हैं बैल। और जब बैलों को दरवाजे की ओर देखते हुए झूरी देखता है तब वो मजदूर से कहता है कि बैलों को थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता।
इस पर मजदूर कहता है कि मालकिन मुझे मार ही डालेंगी। और जब मजदूर ऐसा कहता है तो झूरी कहता है कि चुरा करके डाल दे। तब नौकर कहता है कि नहीं दादा, पीछे से तुम भी उन्हीं किसी कहोगे। अर्थात जब पत्नी पूछने लगो, लगेगी कि तुमने इसे खली और चोकर क्यों दिया, तब आप भी मेरा साथ नहीं दोगे, बल्कि अपनी पत्नी की हाँ में हाँ ही हाँ में हाँ ही मिलाओगे और मैं फंस जाऊँगा। दूसरे दिन फिर झूरी का साला आया और बैलों को ले चला और अब की उसने दोनों को गाड़ी में जोत दिया। दो चार बार मोती ने गाड़ी को सड़क की खाई में गिराना चाहा, पर हीरा ने संभाल लिया, वह ज़्यादा सहनशील था। और जब वो गाड़ी में जोत देता है तो मोती, जिसे गुस्सा बहुत जल्दी आता है, आता था, जो बहुत जल्दी भड़क जाता था, वो क्या करता है कि गाड़ी को सड़क के किनारे जो खाई थी उसमें गिराना चाहा, पर हीरा, जो कि स्वभाव से बहुत ही समझदार और सहनशील था, उसने स्थिति को संभाल लिया और गाड़ी को गिरने से बचा लिया। शाम के समय घर पहुंचकर गया ने दोनों बैलों को मोटी रस्सियों से बाँध दिया और कल जो उन्होंने शरारत की थी उसका मज़ा उन्हें चखाया और फिर उनके सामने वही सूखा भूसा डाल दिया और अपने दोनों बैलों को खली चुनी सब कुछ दी। गया के जो अपने स्वयं के दोनों बैल थे उसको उन्होंने भूसे के साथ साथ खली, चोकर, भूसी सब कुछ दिया, पर हीरा और मोती के सामने सिर्फ़ सूखा भूसा डाल दिया। दोनों बैलों को ऐसा देख करके उन्हें अपना अपमान महसूस हुआ, क्योंकि झूरी कभी उन्हें डांटता भी नहीं था, मारता भी नहीं था। उसकी एक टिटकार पर दोनों उड़ने लगते थे। टिटकार यानी बैलों को आगे बढ़ने के लिए एक विशेष प्रकार का शब्द निकाला जाता है मुँह से, उसे टिटकार कहते हैं। और यहाँ आते ही उन बैलों को मार पड़ गई थी। उनका आत्मसम्मान आहत हुआ था। वे दुखी तो थी, थे ही, उस पर से भी उन्हें खाने के लिए मिला सिर्फ़ सूखा भूसा। और परिणाम यह हुआ कि दोनों ही बैलों ने नाथ की तरफ़ अपनी आँखें ही नहीं उठाई। दूसरे दिन गया ने बैलों को हल में जोता, पर इन दोनों ने जैसे पाँव नहीं उठाने की कसम खा ली थी। दोनों बैलों को हल में उसने लगा तो दिया, पर दोनों में से कोई भी बैल अपना पाँव, अपना पैर आगे की तरफ़ बढ़ाता ही नहीं था। और परिणाम यह हुआ कि गया ने उन बैलों को बहुत मारा। मारते मारते वह थक गया, पर हीरा और मोती दोनों ने ही अपना पैर नहीं उठाया। और जब दोनों ने ही अपने पाँव नहीं उठाए तो गया को और भी गुस्सा आया और उसने क्या किया कि हीरा की नाक पर डंडे बरसाना शुरू किया। हीरा की नाक पर डंडे से मारना शुरू किया। और जब वो ऐसा कर रहा था तो मोती का गुस्सा काबू से बाहर हो गया और वह उसने क्या किया कि वह हल लेकर के वहाँ से भाग गया। हल, रस्सी, जुआ, जोत सब टूट टाट कर बराबर हो गया और परिणाम यह हुआ कि हल में जोतते समय जो जुआ उनके कंधों पर डाला जाता है, जो रस्सी उनको पहनाई जाती है, वो सब कुछ भागने के कारण टूट गई। और गले में अगर बड़ी बड़ी रस्सियाँ न होती तो दोनों पकड़ाई में न आते, और गले में अगर उनके लंबी रस्सियाँ न डाली गई होती तो दोनों शायद पकड़ में भी नहीं आते। हीरा ने मूक भाषा में कहा, भागना व्यर्थ है, भागना बेकार है। तो मोती ने उत्तर दिया कि तुम्हारी तो इस गया ने जान ही ले ली थी, अब की बार, अब की बड़ी मार पड़ेगी। पड़ने दो, बैल का जन्म लिया है तो मार से कहाँ तक बचेंगे। गया दो आदमियों के साथ दौड़ा आ रहा है और दोनों के हाथों में लाठियाँ हैं। जब हीरा कहता है कि गया दो आदमियों के साथ हमारी तरफ़ ही दौड़ा आ रहा है और दोनों के हाथों में, दोनों ने अपने हाथों में लाठियाँ ले रखी हैं, तब मोती कहता है कि कहो, तुम कहो अगर तो मैं इन्हें मज़ा चखा देता हूँ, लाठी लेकर आ रहा है। हीरा ने समझाया, नहीं भाई, खड़े हो जाओ, मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूँगा। मोती कहता है कि अगर वो मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूँगा मार करके। तब हीरा कहता है कि नहीं, हमारी जाति का यह धर्म नहीं है, हमारी जाति के भी कुछ उसूल हैं, हम हम लोगों की सेवा के लिए बने हैं, उनको मारने के लिए हमारा नहीं बने हैं हम, ये हमारा धर्म नहीं है। मोती दिल में ऐंठ कर रह गया गया आ पहुँचा और दोनों को पकड़ कर ले चला। कुशल हुई कि उसने इस वक्त मारपीट न की, नहीं तो मो, मोती भी पलट पड़ता। मोती जब गया, हीरा उससे कहता है कि हमारी जाति का यह धर्म नहीं है, तो मोती को उसकी बात पसंद नहीं आती है, पर फिर भी दोनों बहुत अच्छे मित्र थे, इसलिए वह चुपचाप रह गया, हालाँकि उसे बहुत बुरा लगा था। और उसी समय गया पहुँचता है और दोनों बैलों को पकड़ करके ले चलता है। गनीमत यह थी कि उसने इस बार बैलों के साथ कोई मारपीट नहीं की, अगर वो ऐसा करता तो मोती ने भी ठान लिया था कि वो मार मारेगा उसे। उसके तेवर देख कर गया और उसके सहायक समझ गए कि इस वक्त टाल जाना ही मसलहत है, और बैलों के गुस्से को देखकर, मोती के गुस्से के देखकर, गुस्से को देखकर शायद गया और उसके जो सहायक थे दोनों, वो भी समझ गए कि इस वक्त बैलों को मारना उचित नहीं है। आज दोनों के सामने फिर वही सूखा भूसा लाया गया और दूसरे दिन भी दोनों बैलों के सामने वही सूखा भूसा लाया गया। दोनों चुपचाप खड़े रहे। घर के लोग भोजन करने लगे। दोनों बैलों के सामने सूखा भूसा डाल दिया गया और वे दोनों सूखा भूसा देखकर फिर नहीं खाने का उन्होंने निश्चय किया। घर के बाकी लोग भी अपना अपना भोजन करने लगे। उसी वक्त छोटी सी लड़की दो रोटियाँ लिए निकली और दोनों के मुँह में देकर चली गई। और उसी वक्त एक घटना होती है कि उसी घर से एक छोटी सी लड़की अपने हाथों में दो रोटियाँ लेकर आती है और एक एक रोटी दोनों बैलों के मुँह में देकर चली जाती है। उस एक रोटी से इनकी भूख तो क्या शांत होती, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया। बैल उतने बड़े बड़े थे, उनके लिए एक रोटी से उनका कुछ होने वाला नहीं था, उनकी भूख शांत नहीं होने वाली थी, पर दोनों के हृदय को मानव भोजन मिल गया, दोनों का मन तृप्त हो गया, क्योंकि वो जो लड़की थी वो बहुत प्रेम से वही दो रोटी उनको दे करके चली गई थी। यहाँ भी किसी सज्जन का वास है। दोनों सोचते हैं कि चलो यहाँ भी कोई भला मनुष्य रहता है। लड़की भैरव की थी और वो जो लड़की थी वो किसकी थी? वो भैरव की बेटी थी। उसकी माँ का देहांत हो चुका था और जो उसकी सौतेली माँ थी वो उसे मारती रहती थी, इसलिए इन बैलों से उस लड़की को भी एक प्रकार की आत्मीयता हो गई थी, उसे बहुत प्रेम हो गया था बैलों से। दोनों दिन भर जोते जाते, डंडे खाते पर अड़े रहते, शाम को थान पर बांध दिए जाते और रात को वही बालिका उन्हें दो रोटियां खिला जाती। अब ये रोज का उनका नियम हो गया था कि दिन भर उनको खेत में जोता जाता, डंडे भी पड़ते और शाम को जब वे अपने स्थान पर बांध दिए जाते और रात को वही लड़की उन्हें दो रोटियां खिला जाती। प्रेम के इस प्रसाद की यह बरकत थी कि दो दो गाल सूखा भूसा खाकर भी दोनों दुर्बल न होते थे, मगर दोनों की आंखों में रोम रोम में विद्रोह भरा हुआ था। और लड़की का यह जो प्रेम था बैलों के प्रति, इसका परिणाम यह हुआ कि वे सूखा भूसा खाकर भी दोनों में, दोनों के स्वास्थ्य में कोई अंतर नहीं आया, दोनों दुर्बल नहीं हुए, मगर उनके, उनकी आंखों में आज भी गया के प्रति विद्रोह भरा हुआ था।